तो गाइस आज हम देखने वाले हैं SONIC एज वन से एज थाउज़ेंड तक। कैसे वो इस अर्थ पर आया और वो कैसे इस अर्थ का सबसे खतरनाक SONIC बना। और बीच में आई बहुत सारी मुसीबतें। आओ फटाफट से देखते हैं एज वन टू एज थाउज़ेंड।
मुझे बचाओ, कोई तो बचाओ। अरे ये कहाँ गिर गया मैं? अरे ये क्या लगता है मैं एसिड में गिर गया। ये कौन सा प्लेनेट है? एसिड, एसिड, मुझे बचाओ। ये कौन सा एसिड है? ऐसा एसिड तो मैंने आज तक नहीं देखा। हेलो आंटी, ये प्लेनेट कौन सा है?
ए, मेरी बीवी को आंटी बोलता है, निकल जा यहाँ से बच्चे।
अरे इनको क्या हो गया? आंटी को आंटी नहीं बोलूँगा तो क्या बोलूँगा? मुझे समझ नहीं रही है एसिड कौन सा है जो कि इतना ज्यादा खुले में है। अरे बेटा ये एसिड नहीं है, ये पानी है, पानी। क्या ये पानी है? तो ये काला क्यों है? अरे बेटा वो तो मिट्टी की वजह से हो गया है। अच्छा अच्छा, मतलब पानी है, इससे मुझे कुछ नहीं होगा। वैसे ये प्लेनेट कौन सा है? अरे बेटा ये है अर्थ प्लेनेट। क्या मैं अर्थ पर आ गया? ये मैं अर्थ पर आ गया। मेरा बचपन से सपना था मैं अर्थ पर आऊं, मैं अर्थ पर आ गया। ये
अरे ये अजीब सा कुत्ता किसका है?
अरे वही तो मैं सोच रही हूँ किसका कुत्ता है। अरे मैं कुत्ता नहीं हूँ, मैं हूँ SONIC. वही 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 वही। मेरी बात सुनो, क्या हम इस कुत्ते को घर ले चले? कितना ज्यादा क्यूट है, चलो ना इसको घर पे लेके चलते हैं।
अच्छा ठीक है ठीक है, तुम बोलती हो तो ले चलते हैं। एक कुत्ते, क्या तुम मेरे साथ चलोगे?
हाँ हाँ, हम इसको अपने घर पे लेके चलेंगे, चलो मजे आएँगे। अरे कोई मेरे से भी तो पूछ लो, मुझे चलना है कि नहीं?
अरे मेरे बच्चे आजा आजा, आज तेरी उम्र पंद्रह साल हो चुकी है और आज तेरी शक्तियों बढ़ने का दिन है। क्या तू तैयार है?
अरे पापा पापा मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, चलो फटाफट से मेरी शक्तियाँ बढ़ाते हैं।
तो चल बेटे, भागना चालू कर ट्रेडमिल पर और अपनी शक्तियाँ दिखा दे। बहुत बढ़िया बच्चे, भाग जा भाग जा और तेज भाग। बच्चे तू पंद्रह साल का हो चुका है, पंद्रह साल के SONIC बहुत ही ज्यादा खतरनाक होते हैं। भाग बच्चे भाग।
पापा आप देखना, मैं सबसे खतरनाक SONIC बन के रहूँगा एक दिन। अभी तो मैं छोटा सा पंद्रह साल का SONIC हूँ, पर एक दिन मैं एक हजार साल का SONIC बनूँगा और मैं सबसे खतरनाक होऊँगा। भागो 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 भागो। पापा आप देख सकते हो मैं एक खतरनाक से SONIC में कन्वर्ट हो गया।
अरे बच्चे तू तो एक सही में खतरनाक SONIC बन गया। चल हम तेरी स्पीड टेस्ट करते हैं, चलो। तो बच्चे तू तैयार हो जा, इस रोड का पूरा एक राउंड मारना है, देखते हैं कितनी स्पीड है तुम्हारी इस रोड का राउंड मारने की। चल बच्चे, थ्री टू वन गो।
अरे पापा आप टेंशन मत लो, मैं बहुत ही ज्यादा तेज भागता हूँ, मैं इतना ज्यादा तेज भागूँगा, मैं दस सेकंड में आपके पास वापस से पहुंच जाऊंगा। ये देखो मैं आ गया।
बच्चे तू पहले से बहुत ही ज्यादा फास्ट हो चुका है, पर सिर्फ फास्ट से काम नहीं चलेगा, तुझे सुपर फास्ट बनना पड़ेगा। जल्दी से दस राउंड और काट।
ओके पापा आप टेंशन मत लो, मैं दस राउंड और काटूंगा। पापा और मैं रोज रोज ट्रेनिंग करते हैं ताकि मैं और ज्यादा फास्ट भाग पाऊं, पहले से और ज्यादा फास्ट, तभी मैं बन पाऊंगा दुनिया का सबसे खतरनाक सुपर फास्ट SONIC। ये देखो मैं कितना ज्यादा तेज भाग पा रहा हूँ।
बहुत बढ़िया बच्चे, भाग भाग और तेज और तेज।
पापा आप टेंशन मत लो, जब दुनिया के सारे सोनिक्स के बीच में रेस होएगी, सबसे आगे मैं ही रहूँगा।
बच्चे, जब तू हजार साल का हो जाएगा तब वो रेस में तुझे पार्टिसिपेट करना पड़ेगा और उसे जीतना भी पड़ेगा। उसके लिए तुझे बहुत सारी ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। भाग बच्चे भाग।
अरे बड़ू यही है SONIC के पापा। अरे यही है, पकड़ो उसको, पकड़ो।
अरे क्या हो गया, क्या हो गया?
अरे बड़ू हमको पता चला तुम SONIC के पापा हो।
हाँ, SONIC का तो मैं पापा हूँ और मैं उसको ट्रेनिंग करा रहा हूँ। बोलो क्या हो गया?
अच्छा अच्छा बड़ू, उसको ट्रेनिंग करा रहे हो, पर मैं तुमको बता दूं SONIC कभी नहीं जीत सकता।
क्यों नहीं जीतेगा? मेरा बेटा जरूर जीतेगा।
तुम्हारा बेटा जीतेगा तो फिर ये लो। <laughs> SONIC कभी नहीं जीत पाएगा, ये लो। <laughs> चलो यहाँ से चलते हैं, SONIC एक डरपोक है। <laughs>
पापा पापा देखो मैं आ गया वापस से। ये क्या, ये क्या? पापा पापा ये क्या हो गया? पापा।
SONIC को जब पता चला कि उसके पापा मर चुके हैं तो वो बहुत ही ज्यादा परेशान था। वो ट्रेनिंग करने गया था और उसने आके देखा तो उसके पापा मर चुके थे। उसको नहीं पता था किसने मारा है। वो वहां पर रो रहा था पर गुस्से में उसको बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था।
किसने मारा मेरे पापा को? मैं नहीं छोड़ूंगा। तुमने मारा मेरे पापा को, तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगा। निकल जाओ सबके सब। किसने मारा मेरे पापा को?
SONIC बहुत ही ज्यादा गुस्सा था। उसे बस जानना था किसने मारा है उसके पापा को। वो हर चीज से लड़ाई कर रहा था। वो लॉस सैंटोस में तबाही मचा रहा था क्योंकि उसको जानना था कि उसके पापा को किसने मारा। तो ये सब होने के बाद हमारा SONIC बहुत ही ज्यादा परेशान था। उसको बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे कैसे करे, क्योंकि उसके पापा उसको ट्रेनिंग करा देते और उसके पापा उसको एक खतरनाक SONIC बनाना चाहते थे। पर अब हमारा SONIC बहुत ही ज्यादा दुखी था, इसलिए उसने सोचा वो लॉस सैंटोस हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के जा रहा है और वो चला गया एक बहुत ही ज्यादा दूर आइलैंड पर और वहां पर रहने लगा। बहुत समय तक वो उस आइलैंड पर अकेला रहा। बहुत सारे दिन बीतते गए, सुबह रात शाम SONIC सिर्फ अपने पापा के बारे में ही सोचता रहता था। दिन बीत गए, मौसम बीत गए और SONIC अभी भी यही सोच रहा था कि वो क्या करेगा।
One eternity later.
मुझे जल्दी से जल्दी SONIC को ढूंढना पड़ेगा, उसको बताना पड़ेगा उसकी गर्लफ्रेंड बहुत ही ज्यादा खतरे में है। SONIC, SONIC मैं आ गया। SONIC इतने सालों से इस आइलैंड पर रह रहा है, किसी को पता नहीं था, पर मुझे पता चल चुका है। SONIC, SONIC बाहर आओ, SONIC जल्दी बाहर आओ। कौन है? क्या हो गया? अरे SONIC, ये तुम्हें क्या हो गया? ये कैसी हालत हो गई तुम्हारी? अरे मेरे दोस्त शैडो, कैसे हो तुम? अरे मेरा छोड़ो, तुम अपना बताओ, ये तुमने अपनी हालत क्या कर दी है? अरे मैं क्या बताऊं, मैंने बहुत सालों से ट्रेनिंग नहीं करी, इसलिए मैं ऐसा हो चुका हूँ। वैसे तुम यहाँ पर क्यों आए हो?
अरे SONIC, मैं क्या बताऊं, तुम्हारी गर्लफ्रेंड बहुत ही ज्यादा मुश्किल में है। तुम्हारी गर्लफ्रेंड को इविल SONIC के गुंडों ने किडनैप कर लिया है, वो बहुत ही मुश्किल में है, तुम्हें उसे बचाना पड़ेगा।
मेरी गर्लफ्रेंड को किडनैप कर लिया, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे उसको बचाना पड़ेगा।
हाँ तुम्हें उसे बचाना पड़ेगा, पर तुम कैसे बचाओगे? तुम तो बहुत ही ज्यादा मोटे हो चुके हो।
मैं मोटा नहीं हुआ, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को बचा सकता हूँ।
अरे SONIC तुम क्या बोल रहे हो, तुम तो अब भाग भी नहीं सकते, उसको कैसे बचाओगे?
नहीं, मैं भाग सकता हूँ, रुको मैं तुमको भाग के दिखाता हूँ। ये देखो, मैं भाग पा रहा हूँ, मैं भाग पा रहा हूँ। अरे ये क्या, मैं तो भाग ही नहीं पा रहा, ये क्या हो गया?
अरे SONIC मैं बोल रहा हूँ तुम्हारी हालत बहुत ही ज्यादा खराब है।
अरे अब मैं क्या करूँगा, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को कैसे बचाऊंगा?
SONIC तुम्हें अच्छी तरह ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड को बचाना पड़ेगा।
क्या ट्रेनिंग? ट्रेनिंग तो मैं अपने सिर्फ पापा के साथ करता हूँ और मेरे पापा तो मर गए।
अरे SONIC, पर अगर तुम अपनी बाकी फैमिली को बचाना चाहते हो तो तुम्हें ट्रेनिंग तो करनी पड़ेगी। SONIC तुम ऐसे नहीं रह सकते, ट्रेनिंग करो।
तुम सही बोल रहे हो, मैं ऐसा नहीं रह सकता, मुझे ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। मुझे तुम सही बोल रहे हो, मैं ऐसा नहीं रह सकता, मुझे वापस से ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, मुझे वापस से खतरनाक SONIC बनना पड़ेगा और अपनी गर्लफ्रेंड को बचाना पड़ेगा।
तुम वापस से लॉस सैंटोस चलो, मैं तुम्हें ट्रेनिंग करवाऊंगा।
क्या सच में तुम मुझे ट्रेनिंग करवाओगे?
हाँ SONIC, चलो चलो SONIC, भागो भागो, वरना इस स्वॉर्ड से तुमको काट दूंगा मैं। भागो भागो।
मैं भाग रहा हूँ, मैं भाग रहा हूँ, मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ।
नहीं अभी थकना नहीं है, अभी तो अभी ट्रेनिंग शुरू हुई है। भागो भागो।
मैं भाग रहा हूँ, मैं भाग रहा हूँ, मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, मुझे पानी चाहिए, मुझे पानी चाहिए।
कोई पानी नहीं मिलेगा, भागो भागो। तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड को बचाना है कि नहीं?
मुझे बचाना है।
तो भागो फिर बिना रुके, भागो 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 SONIC भागो।
मैं भागूंगा, मैं भागूंगा, मैं तेज भागूंगा।
बहुत बढ़िया, भागो भागो।
मैं तेज भागूंगा और तेज भागूंगा।
चलो चलो, तुम्हें आज के दिन एक हजार पुशअप्स कंप्लीट करने, करो पुशअप्स करो।
क्या एक हजार? एक हजार तो पिछली बार मैंने छह साल पहले किए थे।
हाँ तो जो तुमने छह साल तक कुछ नहीं किया, आज उसकी एनर्जी निकालो, करो पुशअप्स बिना रुके। एक हजार पुशअप्स आज तुम्हें करने पड़ेंगे। अगर तुम अपनी गर्लफ्रेंड को बचाना चाहते हो तो पुशअप्स करो, पुशअप्स करो। चलो जल्दी, दस और, दस और, बीस और, बीस और।
अरे मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ।
थकने की कोई बात ही नहीं है, अब तुम्हें बस वेट उठा देना है, उठाते जाओ उठाते जाओ।
उसके बाद SONIC और शैडो ने मिलके बहुत टाइम तक ट्रेनिंग करी, क्योंकि SONIC अपनी फैमिली को बचाना चाहता है, उसके लिए उसने बहुत ही ज्यादा ट्रेनिंग करी ताकि वो फिर से बन पाए सुपर SONIC। और आखिरकार वो दिन आ गया, वापस से SONIC बन गया एक खतरनाक सा सुपर SONIC, पहले से भी बहुत ही ज्यादा ताकतवर खतरनाक सा सुपर SONIC।
शैडो, तुमने मेरी बहुत ही ज्यादा मदद करी वापस से सुपर SONIC बनने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
कोई बात नहीं SONIC, अब तुम वापस पहले जैसे हो चुके हो। अब जल्दी से जाओ अपनी गर्लफ्रेंड को बचाओ इविल SONIC से।
ठीक है शैडो, मैं अभी के अभी चाहता हूँ और इविल SONIC से अपनी बीवी, अपनी गर्लफ्रेंड को बचा के लाता हूँ। इविल SONIC, मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
उसके बाद SONIC सीधा गया उसकी गर्लफ्रेंड को बचाने इविल SONIC के पास।
इविल SONIC, तुमने ये बिल्कुल अच्छा नहीं किया मेरी गर्लफ्रेंड के साथ। बेबी मुझे बचाओ।
<laughs> SONIC, तुझे अपनी गर्लफ्रेंड को बचाने के लिए इतने साल लग गए। <laughs> और मैंने सुना था तू बहुत ही ज्यादा मोटा और भद्दा हो चुका था। <laughs> तेरी गर्लफ्रेंड हमेशा जेल के अंदर रहेगी जिंदगी भर, और लगता है आज तू भी जेल में जाएगा।
मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा इविल SONIC।
तुम्हें लगता है पता नहीं है ये मेरा इलाका है। मेरे रोबोट्स ने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, तुम यहाँ से बच के नहीं जा सकते।
मैं यहाँ से बच के जरूर जाऊंगा और तुम्हारे सारे के सारे इविल रोबोट्स को मार के और तुम्हें भी मार के तुम्हारी सारी शक्तियां अपने अंदर ले लूंगा।
तुम मुझे मारना चाहते हो तो आ जाओ फिर देखते हैं। अगर तुमने मुझे हराया तो मैं अपनी सारी शक्तियां तुम्हें दे दूंगा, पर अगर मैंने तुम्हें मारा तो तुम्हारी गर्लफ्रेंड मेरी गर्लफ्रेंड बन जाएगी।
बेबी ऐसा मत करना, तुम टेंशन मत लो, मैं इसे हरा दूंगा। मुझे ये सौदा मंजूर है।
तो आओ फिर दो दो हाथ हो जाए मेरे रोबोट्स, मारो इसको।
तुम्हारे रोबोट्स मेरा कुछ नहीं कर सकते, मैं सबको मार दूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। ये लो, ये लो इविल रोबोट्स, तुमने मेरी गर्लफ्रेंड के साथ अच्छा नहीं किया। ये लो, आ, ये लो, सबको खत्म कर दूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। हट जाओ, तुम सब इविल रोबोट्स नहीं बचोगे, निकल जाओ यहाँ से।
तुमने मेरे बच्चों से बहुत लड़ लिया, आओ अब दो दो हाथ करते हैं।
आ जाओ इविल SONIC, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
अभी फिलहाल तो तुम खड़े भी नहीं हो पा रहे, तुम क्या मुझे मारोगे?
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा इविल SONIC, इधर आओ। ये ले, तूने मेरी गर्लफ्रेंड के साथ अच्छा नहीं किया, मैं तुझे खत्म कर दूंगा।
तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते, याद रखना, तुम बहुत ही कमजोर SONIC हो। हा, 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 ये लो।
हमारे SONIC और इविल SONIC में से कौन जीतेगा, आपको क्या लगता है? फटाफट से कमेंट करके बता दो। अभी फिलहाल तो इविल SONIC बहुत ही ज्यादा ताकतवर होके हमारे SONIC की धज्जियां उड़ा रहा है।
मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारी गर्लफ्रेंड को मैंने किडनैप किया था और तुम्हारे पापा को भी मैंने ही मारा था SONIC।
क्या तुमने मेरे पापा को मारा था? अब तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
SONIC, तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते।
मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तुमने मेरे पापा को मारा था, मेरे पापा ने हमेशा से मुझे ट्रेन किया था और तुमने उन्हें मार दिया। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हारे सारे के सारे रोबोट्स को नहीं छोड़ूंगा। सबके सब भाग गए यहाँ से। कहाँ पर हो सब?
तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते।
SONIC, मैं तुम्हें इविल SONIC, ये ले, तूने मेरे पापा को मारा था, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। ये ले, ये ले, मैं रोकने नहीं वाला, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
रुक जाओ, मैं हार मानता हूँ, मेरी सारी शक्तियाँ ले लो और अपनी गर्लफ्रेंड भी ले लो, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो।
आ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ये ले।
उसके बाद हमारा SONIC जीत गया और एविल SONIC की सारी शक्तियां हमारे SONIC को मिल गई। और अब वो पहले से भी ज्यादा खतरनाक हो चुका था, क्योंकि वो एक SONIC तो था ही, अब वो एविल SONIC की शक्तियां भी उसके अंदर आ चुकी है, तो वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुका है और उसने अपनी गर्लफ्रेंड को भी बचा लिया है।
मेरे पापा का सपना था कि मैं 1000 ईयर का होके, मेरे पापा का सपना था जब मैं 1000 ईयर्स का हो जाऊंगा तब मैं एक रेस करूंगा दुनिया का सबसे फास्टेस्ट लिविंग बीइंग की, और मुझे उसमें जीतना है। तो मैंने सोच लिया मैं उस रेस में पार्टिसिपेट करूंगा जब मैं 1000 का होऊंगा। उसके लिए मुझे बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और दुनिया का सबसे फास्टेस्ट SONIC बनना पड़ेगा। और वहां पर सिर्फ SONIC ही नहीं, फ्लैश, सुपरमैन, बैटमैन सभी लोग आते हैं उस कंपटीशन में और मुझे उन सबको हराना पड़ेगा और सुपर SONIC बनना पड़ेगा। मैं अपने पापा का सपना जरूर पूरा करूंगा।
मेरी बात सुनो SONIC, अगर तुम अपग्रेड होना चाहते हो एक खतरनाक से SONIC में और अपनी एज को जल्दी जल्दी बढ़ाना चाहते हो तो तुम्हें इस चैलेंज को कंप्लीट करना होगा। तुम्हें यहाँ से फुल स्पीड में भाग के इधर जंप करना होगा, फिर फुल स्पीड में जाके इस टायर के बीच में से निकल के इधर से इस फुटबॉल को लेके वापस आना पड़ेगा और इस गोल के अंदर गोल करना पड़ेगा। क्या तुम तैयार हो SONIC?
मैं बिल्कुल तैयार हूँ। मैं अपग्रेड होने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। उस फुटबॉल को उधर लाने में कौन सी दिक्कत है?
क्या तुम तैयार हो? चलो भागो।
चलो फटाफट से चलते हैं और इस चैलेंज को कंप्लीट करते हैं। सबसे पहला जंप हमें यहाँ से करना पड़ेगा। 1 2 3, और ये खतरनाक सा जंप हमने कंप्लीट कर लिया। अब बारी दूसरे जंप की टायर में से निकलने की। टायर को छोड़ो, हम तो डायरेक्ट इधर ही आ गए फुटबॉल पर। चलो फटाफट से फुटबॉल उठाते हैं। मुझे ये फुटबॉल मिल चुकी है और मुझे इसको लेके जाके गोल करना है। चलो फटाफट से गोल करते हैं। इस फुटबॉल को तो मैं गोल करके रहूंगा। ये 1 2 3 जंप। अभी हम इधर आ चुके हैं और अब बारी इस फुटबॉल को गोल करने की। 1 2 3 गोल।
तुम्हारे पास अभी भी तीन मिनट बाकी है, जल्दी जाके और बॉल लेके आओ। जितनी ज्यादा बॉल लाओगे उतना ज्यादा अपग्रेड होगे।
ओके आंटी, पहले आपने ये बताया नहीं था, पर कोई बात नहीं। मुझे 5 मिनट के अंदर बहुत सारी बॉलें लानी है और अभी सिर्फ 3 मिनट बचे हैं। चलो फटाफट से और भी बहुत सारी बॉलें जमा करते हैं। मेरी सारी बॉलें आ जाओ मेरे साथ। चलो मैं एक और बॉल मिल चुकी है, इसको भी लेकर चलते हैं और इसके साथ भी गोल करते हैं। वाह, मैं तो इधर आ भी गया। चलो वापस से जंप करेंगे और सीधा ऊपर पहुंचेंगे और ये गोल।
अरे बहुत बढ़िया, अभी भी टाइम बचा है, और गोल करो।
आंटी आप टेंशन मत लो, मैं इतने सारे गोल करूंगा, इतने सारे गोल करूंगा कि आप देखते रह जाओगे। अंकल को छोड़ के मुझसे शादी कर लोगे। मजाक कर रहा हूँ, मैं आपसे शादी नहीं कर सकता, मेरी एक गर्लफ्रेंड है। चलो फटाफट चलते हैं। इस बार मैं एक बार में दो दो बॉल्स लेके जाने वाला हूँ। मैंने बोला था कि मैं दो दो बॉल साथ में उठाऊंगा, पर मैंने एक साथ तीन तीन बॉल ले लिए। चलो इनको गोल कराते हैं। चलो, मैं बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका हूँ, मैं तीन तीन बॉल एक साथ उठा सकता हूँ। यहाँ पर मैं आ गया। चलो फटाफट से गोल करते हैं, एक बार में हम करेंगे गोल। और हमने तीनों बॉलों का साथ में गोल कर दिया।
अरे बच्चे, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया, पांच पांच बॉल स्कोर कर दी पांच मिनट में, बहुत बढ़िया। अब बारी आ चुकी है तुम्हारी फाइनल एज बढ़ाने की। इसके बाद तुम्हें वो खतरनाक सी रेस करनी पड़ेगी, क्योंकि तुम बनने वाले हो नाइन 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 एज के।
उसके बाद हमारा SONIC बन गया एज 999 का और उसको बनना है एज 1000 का। उसके लिए उसको उस रेस में कंपटीशन करना पड़ेगा जो उसके पापा चाहते थे, जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि उसमें फ्लैश, सुपरमैन, अलग अलग तरह के खतरनाक खतरनाक SONIC और भी बहुत ही ज्यादा फास्ट लोग आते हैं जो कि उस रेस में पार्टिसिपेट करते हैं। और जो भी जीतता है वो बनता है दुनिया का सबसे खतरनाक सुपर फ्लैश या फिर सुपर सुपरमैन या फिर सुपर SONIC. तो देखते हैं कौन जीतेगा वो रेस, क्या वो हमारा SONIC होगा या फिर कोई फ्लैश होगा। तो अगर आप हमारे SONIC को सपोर्ट कर रहे हो तो फटाफट से कमेंट कर दो SONIC, और अगर आप फ्लैश या फिर सुपरमैन को सपोर्ट कर रहे हो तो फटाफट से फ्लैश और सुपरमैन कमेंट कर दो। फटाफट चलते हैं रेस की तरफ। तो आखिरकार वो दिन आ ही गया जिस दिन डिसाइड होने वाला था कौन बनेगा 1000 ईयर का सुपर फास्ट ह्यूमन बीइंग। इस कंपटीशन में होने वाला है फ्लैश, हमारा प्यारा सा SONIC, सुपरमैन और ये एलियन SONIC. इन चारों के बीच में होने वाली है खतरनाक सी रेस। ये है लॉस सैंटोस का स्टार्टिंग पॉइंट और यहाँ से भाग के इन्हें जाना पड़ेगा एंडिंग पॉइंट तक, और जो भी सबसे ज्यादा जल्दी टाइम में पहुंचेगा वो इस रेस को जीतने वाला है। तो सबके सब अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा तेज तूफान आने वाला है। तो सबसे पहले जाने वाले हमारे एलियन SONIC, यहाँ पे इनका टाइमर लग चुका है, देखते हैं कितनी देर में ये पहुंचेंगे। 3 2 1 गो। और गाइस अभी आप देख सकते हो ये एलियन SONIC तो कुछ अलग ही है। ये भाई क्या कर रहा है, ये तो एक धुआं बन के ट्रेवल कर रहा है। ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, पर मुझे लगता है ये थोड़ा सा धीरे चल रहा है। मतलब यार SONIC यार इससे ज्यादा तेज चलता है और ये बहुत ही ज्यादा धीरे चल रहा है। फिर भी देखते हैं कितनी देर में ये पहुंचने वाला है। और गाइस आप देख सकते हो ये एलियन SONIC बीच बीच में गायब हो जाता है हवा में और हवा में उड़ना चालू हो जाता है। तो इसके पास पावर्स तो बहुत ही खतरनाक है, पर क्या ये फ्लैश, SONIC और सुपरमैन को इन पावर से हरा पाएगा? ये देख सकते हो ये पूरा का पूरा एक धुएं में कन्वर्ट हो चुका है और हवा में उड़े जा रहा है। देखते हैं ये लॉस सैंटोस के एंड तक कितनी देर में पहुंचता है। और गाइस अभी हमारे एलियन SONIC ने पार कर लिया माउंट चिलियाड और वो आ चुका है लॉस सैंटोस का एंडिंग पॉइंट, जहां पे हमारा एलियन SONIC पहुंचने वाला है। और इनका टाइमर अभी देख सकते हो कितना हो चुका है, देखते हैं ये कितने में पहुंचने वाले हैं। और गाइस एलियन SONIC का टाइमर होता है यहाँ पर स्टॉप, और ये पहुंच चुका है लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर। आप देख सकते हो इसके आगे लॉस सैंटोस खत्म है, तो इनका टाइमर आप देख सकते हो कितना हो चुका है। अब देखते हैं अगला कंटेस्टेंट क्या करता है। तो गाइस एलियन SONIC के बाद बारी है हमारे खतरनाक से फ्लैश की।
चलो फटाफट से काउंटडाउन शुरू करते हैं। टाइमर हमने लगा दिया है, थ्री टू वन गो। और गाइस ये फ्लैश तो बहुत ही ज्यादा फास्ट है। एलियन SONIC तो पक्का नहीं जीत सकता क्योंकि हमारा फ्लैश सही में बहुत ही ज्यादा फास्ट है। ये कितनी ज्यादा तेज स्पीड में जाता जा रहा है, पर क्या ये हमारे SONIC से फास्ट है, क्या ये सुपरमैन से फास्ट है, वो भी आज पता चल ही जाएगा। अभी आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा स्पीड में भागे जा रहा है, भागे जा रहा है। आपको क्या लगता है फ्लैश कितने टाइम में पहुंचेगा लॉस सैंटोस के एंड पे? फटाफट से कमेंट करके बता दो। मुझे ये तो कंफर्म है कि ये एलियन SONIC से तो बहुत ही जल्दी पहुंचने वाला है, पर क्या ये हमारे SONIC से जल्दी पहुंचेगा? आप क्या चाहते हो कि कौन जीते? फटाफट से कमेंट करके बता दो, SONIC, सुपरमैन या फिर फ्लैश। क्योंकि एलियन SONIC का जीतने का तो कोई भी चांस नहीं, तो गाइस फटाफट से कमेंट करके बता दो आपको क्या लगता है कौन जीतने वाला है। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारे फ्लैश ने भी माउंट चिलियाड को क्रॉस कर लिया और अभी भी वो फुल स्पीड में भागे जा रहा है, भागे जा रहा है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कहां भाग रहा है, पर कहीं ना कहीं तो भाग ही रहा है। और गाइस अभी आप देख सकते हो हमारा फ्लैश तो पानी के ऊपर भागने लगे और लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट सामने आ चुका है। और अब हम टाइमर बंद करने वाले हैं, थ्री टू वन। तो गाइस ये था फ्लैश का टाइमर। आप देख सकते हो फ्लैश कितनी देर में यहाँ पर पहुंचा है। इसके बाद बारी सुपरमैन की। तो गाइस अब बारी हमारे सुपरमैन की, देखते हैं ये कितनी देर में पहुंचने वाला है लॉस सैंटोस के एंड पे। थ्री टू वन। और गाइस अभी हमारा सुपरमैन हवा में उड़ चुका है। ये तो सही है, बाकी लोगों को भाग के जाना पड़ता है पर सुपरमैन हमारा उड़ के जा सकता है। तो देखते हैं हमारा सुपरमैन कितनी देर में पहुंचने वाला है। क्या ये फ्लैश से जल्दी पहुंचेगा? मुझे लगता है ये फ्लैश को बीट कर सकता है, क्योंकि गाइस आप देख सकते हो फ्लैश अभी तक वहीं पर अटका था और ये सुपरमैन तो उड़ के आराम से यहाँ पर आ चुका है। पर क्या ये हमारे SONIC को बीट कर पाएगा? वो तो पता चल ही जाएगा, क्योंकि इसके बाद SONIC की बारी है। और गाइस माउंट चिलियाड ऑलरेडी वहां पर दिखना चालू हो चुका है। फ्लैश और एलियन SONIC को बहुत ही ज्यादा टाइम लगा था, पर हमारे सुपरमैन को ज्यादा टाइम नहीं लगा माउंट चिलियाड तक पहुंचने के लिए। और ये बहुत ही जल्दी माउंट चिलियाड को भी लगता है क्रॉस कर लेगा। और जी हाँ, माउंट चिलियाड पे हम पहुंच चुके हैं और ये माउंट चिलियाड को भी क्रॉस कर लिया। लगता है फ्लैश थोड़ा सा थक चुका है और वो रेस्ट लेना चाहते हैं। नहीं, वो रेस्ट नहीं ले रहे क्योंकि लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट सामने दिख चुका है और वो पूरी ताकत से जा रहे हैं। और गाइस सुपरमैन का टाइमर होता है बंद। तो गाइस ये है सुपरमैन का टाइम, वो पहुंचा है इस टाइम पे। तो अब देखते हैं हमारा SONIC क्या करेगा। तो गाइस अब बारी हमारे प्यारे से SONIC की, और लगता है SONIC थोड़ा सा वार्म अप भी कर लिया है। चलो फटाफट से टाइमर लगाते हैं और शुरू करते हैं। थ्री टू वन गो। और गाइस आप देख सकते हो हमारा SONIC भागना शुरू हो चुका है और ये बहुत ही ज्यादा स्पीड में भागते जा रहा है। आपको क्या लगता है क्या ये फ्लैश और सुपरमैन को बीट कर पाएगा और सबसे फास्टेस्ट ह्यूमन बीइंग बन पाएगा कि नहीं? फटाफट से कमेंट करके बता दो। मुझे तो लगता है ये बन सकता है क्योंकि ये सही में बहुत ही ज्यादा फास्ट जा रहा है। मुझे समझ भी नहीं रहा इतना ज्यादा फास्ट कोई कैसे जा सकता है। ये तो बहुत ही ज्यादा फास्ट नहीं, देख सकते हो सामने माउंट चिलियाड ऑलरेडी दिखना शुरू हो चुका है। ये थोड़ा सुपरमैन से भी फास्ट लग रहा है मुझे। ये बहुत ही ज्यादा तेज जा रहा है, मतलब जमीन आर पार चीर फाड़ कर दिया है पूरा जमीन का।
और गाइस लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट बस आने ही वाला है। कहां पर है मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ये SONIC को ही दिखाई दे रहा होगा जो भी, मुझे तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा। और गाइस हमारा SONIC आ चुका है लॉस सैंटोस के एंड पार्ट पे और ये चारों यहाँ पर आ चुके हैं, पर सबसे कम टाइम पर कौन आया है वो अभी पता चलने वाला है। हमने स्कोर चेक कर लिए और जो भी सबसे कम टाइम पर इस आइलैंड पर आया, जिसने लॉस सैंटोस को कंप्लीट किया सबसे कम टाइम में, वो है हमारा SONIC.
अरे वाह, मैं तो जीत गया, आखिरकार मैं जीत गया, मेरे पापा का सपना पूरा हो गया, मैं बन गया 1000 ईयर का SONIC और दुनिया का सबसे फास्टेस्ट ह्यूमन बीइंग।
और गाइस SONIC दुनिया का सबसे फास्टेस्ट ह्यूमन बीइंग बन गया है, तो उसको मिलने वाला है खतरनाक सा SONIC सूट। तो आप देख सकते हो अभी हमारा SONIC बन चुका है लॉस सैंटोस का फास्टेस्ट राजा, मतलब यार ये स्पीड का किंग है, इससे तेज इस दुनिया में कोई नहीं भाग सकता, इसलिए आज से हम SONIC को बुलाएंगे स्पीड का राजा। तो गाइस यही थी हमारी SONIC की वन टू वन थाउजेंड ईयर्स की कहानी। तो आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो अच्छी लाइक कर देना, चाहे वो सब्सक्राइब कर देना, बताना कैसी लगी वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस Instagram और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वापस जाकर जाना, फॉलो कर लेना। और गाइस हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।